मुझा मेरे राज्या बज़ा दूंगी तेरा पाज्या हाई हलकर जवानी हाई मेरे सल्मान हाई डार्लिंग कैसा है तू मैं मैं तो बहुत अच्छी हूँ लेकिन तू कब आ रहा है आज आना बड़ा मज़ा दूंगी वेल्कम हैंसिम अरे बाज आज तो तू पर आही गया वरना नीचे खड़ा रहकर मज़ा लेता रहता था बड़ा मज़ा दूंगी क्या देख रहा है चलना मेरे साथ सो रुपया कम ही दे देना क्यों बेचिकने काई को नकरे पाद रहा है हाँ चलना तुझे दो बेट में जन्नत का मज़ा दे दूंगी चलना आप दूनों परिशान मत हुए मैं या किसी और के लिए आया हूँ अच्छा कौन चाहिए सब यहां है किसके चाहिए इन में सो वो नहीं है अच्छा कहीं तू जाननी की बात तो नहीं कर रहा है वो तो अपने ग्रहक निप्टा रही है ना मैं उसका नाम नहीं जानता अच्छा तो मजनू को उसका नाम भी नहीं पता क्यों बे मजनू चलना थोड़ी दर हमारे साथ तो बैठ चलना अरे चल बैठना आज तो तू बड़ा सजधच के आया है आज तो तू ऊपर ही आगया है क्या बात है बड़ा सोना लग रहा है अच्छा क्या प्रोग्राम शोग्राम है तेरा ले आ गई तेरी चमिया जूली इसका तो देखके खड़ा हो गया अबे जाटू आज उपरा ने किमत करी बैठा साला बाहर खड़ा होकर रोज मुझे रंडी को देखता रहता था क्यों ये तेरा दिवाना है हमारे साथ आना ही नहीं चाहता क्यों रहे इन दोनों की पसंद नहीं है क्या मुझे सिर्फ तुम ही पसंद हो और मैं वह सब तुम्हारे साथ ही करना चाहता हूँ किसी और के साथ नहीं कितना प्यार करता है तेरे को साला तेरे बगर किसी और के साथ जाना ही नहीं चाहता है क्यों बेचिक ने अबे साले, मुझे रंडी के चक्कर में पड़ेगा तो बर्बाद हो जाएगा देखने में तो सिल पैक लगता है, कभी किसी लड़की की ली नहीं क्या कोई गर्फरेंड शॉल फ्रेंड अबे तो जा, कोई लॉंडिया पटाचिक ने, यहां तो वो लोग आते हैं, जिनको कोई लगाने को नहीं मिलती मेरी शादी हो चुकी है शादी हो चुकी है? तो तेरी बीवी तुझे लगाने नहीं देती क्या? एक महिना हो चुका है मेरी शादी को, मगर मैंने यह उसे हाथ नहीं लगाया बीवी के सामने फ्यूज उड़ जाता है साले का क्यों बे? रंडी को लगाने के लिए वेल्डिंग मशीन लेके खड़ाया क्या? हां? बोलना? मुझे तुमारे सिवा कोई पसंद नहीं है मैं वो सब तुमारे साथ ही करना चाहता हूँ अबे चूतिये बीवी को छोड़कर मुझे रंडी के चक्कर में क्यों पड़ा है? बीवी के पास जा और अपना घर संसार बसा जो मेरे पास है वो तरी बीवी के पास भी है जो तुमारे पास है वो किसी के पास नहीं है अब ये साले क्यों दिमाग के फोड़े फोड़ रहा है ये जो शोरूम है न सबका अलग-अलग होता है गोडाउन सभी का एक ही जैसा होता है ये देख चाल रही तू भी दिखा गर्दन के नीचे के आइटम सब के एक जैसे होते हैं तेरी बीवी के भी ऐसे ही होंगे अब इतना तो बता दे सबसे मस्थ किसके हैं क्यों बे सच बोलने में क्यों फट रही है तेरी बोलना सबसे मस्थ किसके हैं मैंने इनके अलाव किसी को देखा नहीं ये भगवान दिमाग खराब करके रखाये पता नहीं कहा से आ गया अबे साले प्यार से समझा रही हूं रंडी के चक्कर में मत पड़ घर में बीवी है बीवी किले आगे से कभी इस कोठे पर नजर आया तो तेरे अगारा उखार कर तेरे पिछवारे में डाल दूंगी चल जारी इसे बाहर का रास्ता दिखा चल जा अबे साले रंडी से प्यार और बीवी से इनकार चल निकल यहां से बाई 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 बाई